सीएम की जगह पीएम लिख दो और गवर्नर की जगह प्रेसिडेंट लिख दो, तो ये चैप्टर वही बन जाएगा जो हमने संविधान के पार्ट फाइव में जो यूनियन आता है वहां के प्रेसिडेंट, पीएम और उनके Council Of Minister के लिए जो चैप्टर पढ़ा था। योगी आदित्यनाथ जी बैठे हैं अपने डेप्यूटी सीएम के साथ और अपने बाकी और मंत्रियों के साथ। ये एक Council Of Minister कहलाएगा और ये हेल्प करेगा, एडवाइस देगा गवर्नर मैम को। ये राजभवन से लिख के नहीं आया है, पर भले ही नहीं लिख के आया हो, कोई बात नहीं, ठीक है। ये प्रिंसिपल सेक्रेटरी के ऑफिस से आया है जो स्टेट की सरकार के हैं। हेलो एवरीवन, स्वागत है पीडब्ल्यू OnlyIAS में। स्टेट के हमने सीएम को पढ़ लिया, अब हम पढ़ेंगे उनके मंत्रिमंडल को चैप्टर नंबर बत्तीस में। मैं एक बात बताऊं, अगर आप इस चैप्टर में सीएम की जगह पीएम लिख दो और गवर्नर की जगह प्रेसिडेंट लिख दो, तो ये चैप्टर वही बन जाएगा जो हमने संविधान के पार्ट फाइव में जो यूनियन आता है वहां के प्रेसिडेंट, पीएम और उनके Council Of Minister के लिए जो चैप्टर पढ़ा था। सेम टू सेम ऑलमोस्ट 97% यहां पे बातें सेम है, लगभग सेम है। 97 बोला है मैंने, ना 98, ना 99, ना 100, ना 90, 3% अगर आप देखोगे कुल मिला के स्टैटिस्टिकली क्वांटम, तो 3% का लगभग फर्क मिलेगा। अदरवाइज चैप्टर का जो मकसद है, जो कहना चाहता है, वो सेम है जो हमने पहले पढ़ा है अपने पार्ट फाइव में। ठीक है, अब ये तो अब तक आपको अगर पढ़ लिया हो तो आपको समझ में आ गया होगा कि हाँ साहब, एक गवर्नर साहब होते हैं स्टेट में, उनके साथ काम करते हैं स्टेट के मुख्यमंत्री, स्टेट के सीएम, जो हेड ऑफ गवर्नमेंट होते हैं उस प्रोविंस में, उस प्रांत में, उस स्टेट में, उस राज्य में। अब यहां से शुरू करो कहानी। कहानी पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी के ऊपर ही है। जब तक ये चलती रहेगी पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट, तब तक हमारे यहां सारा डेमोक्रेसी की सांसें चलती रहेंगी, सब कुछ होता रहेगा। क्या है हमारा कहने का मतलब? एग्जीक्यूटिव जो कार्यपालिका होती है वो इसका हिस्सा होती है जिसका नाम है लेजिस्लेचर। ये फोटो है विधानसभा की, यहां पर, ये यहां पर लोकसभा राज्यसभा का कारपेट मत समझना इसको। ये है हमारे एक स्टेट का मंत्रिमंडल, एक स्टेट का जितना सारा इनका मंत्री दल है सीएम के साथ मिला के। बीच में जो सर खड़े हैं ये हैं उस स्टेट के गवर्नर, और जिस स्टेट का ये यहाँ पे इनकी आ, सारा इनके कैबिनेट है सीएम सा, इनकी सीएम की। अब सीएम के साथ जो मंत्री दल होता है ये इंप्लीमेंट कराता है वो कानून जो यहां से बन के आए हैं। ठीक बात। Executive is responsible to the legislature for its policies and its actions. जो ये एक्शन लेंगे, जो भी ये काम करते हैं, ये इनके प्रति इनकी जिम्मेवारी होती है, जिम्मेदारी होती है, इनके प्रति इनकी अकाउंटेबिलिटी होती है। ठीक बात हो गई। सीएम यहां पर हैं हमारे रियल एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी, जिनका की, जिनकी की बात की वैल्यू है, जिनकी बात चलती है। ठीक है, अब स्टेट के जो सीएम होते हैं उनके ही साथ होता है उनका Council Of Minister, जिसको हम कहते हैं उनका मंत्रिमंडल।
उनका मंत्री दल। तो ये सब मिलके इनके सीएम को हेल्प कराते हैं पूरे स्टेट को गवर्न होने में, पूरे स्टेट को काम करने में। कैसे करा पा रहे हैं ये काम? ये काम ऐसे करा पा रहे हैं कि जब हमारी, जो हमने हमारे संविधान में कुल मिला के ऐसे दो आर्टिकल हैं जो इतनी मोटी मोटी बात कह जाते हैं ऊपर ऊपर से कि देखो पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट अगर आपको स्टेट में देखना है, चलवाना है, तो उसकी सबसे मोटी बेसिक बात समझ लो। क्या बात है? 163 एक आर्टिकल है, 164 अगला आर्टिकल है, अभी आगे देखेंगे उनको। ये वाला आपको अगर फ्लो चार्ट पिछली क्लास से याद हो तो ये वही है जो हमने पढ़ाया था कि हाँ साहब, एक संविधान ने जो डिवीजन किया हुआ है सेपरेशन ऑफ पावर्स का, डिवीजन ऑफ पावर्स का, चेक्स एंड बैलेंस और बैलेंस ऑफ पावर लगवाने का, वो ऐसा है। कैसा है? यूनियन में ये सब है, स्टेट में ये सब हैं, और एक इंडिपेंडेंट न्यूट्रल जुडिशरी है हमारी, वो अलग है, वो अपने आप में सिंगल वर्टिकल है, टॉप डाउन। ठीक बात हो गई। जितने आपको ब्लू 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 ये वाले देखेंगे, ये सब के सब होते हैं नॉन पार्टिजन, न्यूट्रल, मतलब ये किसी एक पार्टी की तरफ की बात नहीं कर सकते हैं, ये किसी एक तरफ इनका झुकाव, इनका पलड़ा नहीं गिरेगा, ना इधर ना उधर। अब जितने ये पिंक वाले हैं, दीज आर पॉलिटिकल, ये पार्टिजनशिप करते हैं, इनको हम बोलते हैं कि हाँ साहब ये हैं राजनैतिक, ये कोई अपनी एक आ, <clears throat> अपनी एक धारणा के साथ चलते हैं, अपनी एक <clears throat> अपनी आइडियोलॉजी के साथ चलते हैं। ठीक है, तो स्टेट लेजिस्लेटिव, तो चाहे स्टेट की विधानसभा हो, लेजिस्लेटिव असेंबली हो, या काउंसिल ऑफ स्टेट्स हो जहां जहां पे हमारे एमपी जाते हैं, या लोकसभा हो जहां पे हमारे बाकी सारे एमपी जाते हैं मेन मेन। ठीक है, ये सब के सब राजनीतिक होते हैं, पॉलिटिकल होते हैं, और यही हमारे स्टेट को, हमारे इंडिया को या एक स्टेट को पांच साल चलाते हैं आमतौर पे, अगर कोई सरकार ना गिरे या अगर कुछ ऐसी कुछ क्रांति ना आ जाए तो। तो हमारी स्टेट की एक सरकार बनती है इस विधानसभा में से चुन चुन के आने के बाद। कौन चुनेंगे? तो चुनेंगे हमारे सीएम, जो गवर्नर साहब से बोलते हैं साहब पहली पहली बात तो ये मेरे पास है मेजोरिटी, मैं जीत चुका हूं विधानसभा, मेरे पास है 400 में से 350 विधायक, अब मेरी विधानसभा मेजोरिटी है, तो अब मैं आपको बता रहा हूं कि मैं इस हाउस का लीडर हूं, मुझे तो पहले सीएम बनाओ। अब सीएम जब आप मुझे बनाओगे फिर मैं आपको बताऊंगा कि मेरा ये डिपार्टमेंट कौन संभालेगा, मेरा ये डिपार्टमेंट कौन संभालेगा, उन्हीं को आप भी अपॉइंट करना अपनी कैबिनेट को। तो अपॉइंटमेंट करवा रहे हैं गवर्नर, पर इनके कहने पे। सेम चीज जो यहां रेप्लिकेट हुई है राष्ट्रपति के नाम पे जब सरकार चलाते हैं प्राइम मिनिस्टर, तो जब प्राइम मिनिस्टर कहते हैं कि साहब मैंने साढ़े पांच सौ सीट्स में से खूब जीत ली है, अब मेरे पास मेजोरिटी है, अब मैं बताऊंगा आपको कि कैबिनेट कैसे चलानी है, कि सरकार कैसे चलेगी। ठीक है, ये हो गई। एक तरफ हमारी जुडिशरी बैठी है जिसे कोई लेना देना नहीं है, जिसे लेना देना तब है जब इनके कोई एक्शन, कोई एक्ट इनके सामने आएंगे, यहां साहब लाओ देखें जरा क्या किए हो आप लोग। तो जब ये उसको पढ़ेंगे फिर उसको कहेंगे नहीं नहीं संवैधानिक नहीं है, ये असंवैधानिक है, या जो भी है। ठीक है, ये आगे काम करते हैं। आगे चलो, जब हमारा आर्टिकल 163 ने बोलना शुरू किया, उन्होंने बोला 163 ने कि देखो साहब पहली बात तो हमें नहीं पता आगे की बात, पर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स एक होगा। क्या होगा? काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होगा, एक मंत्रिमंडल होगा, और ये मंत्रिमंडल होगा ये ही गवर्नर को एड और एडवाइस करेगा, गवर्नर को हेल्प करेगा, गवर्नर को सलाह देगा।
एडवाइस और एडवाइस अगेन फिर बता रहा हूं, आंसर लिखते समय गलत सी मत डाल देना, गलत एस मत लिख देना सही सही जगह की जगह, ठीक है। जो लिखा है यहां पे इसका मतलब है ये एक्शन है, ये वर्ब है, ये नाउन नहीं है। अब हमारा एक मंत्रिमंडल है, ये हमारे यूपी की कैबिनेट है, ठीक है। यहां पे योगी आदित्यनाथ जी बैठे हैं अपने डेप्यूटी सीएम के साथ और अपने बाकी और मंत्रियों के साथ। ये एक Council Of Minister कहलाएगा और ये हेल्प करेगा, एडवाइस देगा गवर्नर मैम को, ठीक है। अब वन बोलता है कि देखो Council Of Ministers एक होगा जो जो गवर्नर को एडवाइस करेगा, उनको हेल्प करेगा काम कराने में, वहां तक जहां तक कि गवर्नर साहब का डिस्क्रिशन नहीं चलता है। क्या बोला इन्होंने कि सीओएम हेल्प करेगा गवर्नर की सिर्फ उन मामलों तक जहां तक गवर्नर साहब का या मैम का डिस्क्रिशन नहीं चलता है, except in so far as she is required to exercise functions in her discretion. Again इनका विवेक ज्यादा है, राष्ट्रपति से ज्यादा इनके पास है अपना विवेक यूज करने की अपॉर्चुनिटी। राष्ट्रपति जी क्योंकि हेड ऑफ कंट्री हैं, हेड ऑफ कंट्री, तो इतनी बड़ी चेयर को हम एब्सोल्यूट पावर नहीं दे सकते, क्योंकि हमने देखा एब्सोल्यूट पावर के समय पे क्या हुआ था हमारे देश में, जब हमने एक वाइसरॉय को एब्सोल्यूट पावर दे रखी थी, चलो सर बनाओ कानून, जो आपका मन है वो करते चलो, तब हमने भुगत लिया उनसे। फिर हमने कहा संविधान ने फिर ये चीज सीख ली, संविधान के निर्माताओं ने सीख ली, संविधान सभा ने सीख ली कि सर ये तो अब इसको सॉल्व करो किसी भी तरह, जैसे ब्रिटेन में किंग है ऐसे यहां पे ही हमारे यहाँ किंग होंगे या राष्ट्रपति होंगे, गवर्नर होंगे, जो भी होंगे, जिनके हाथ में ज्यादा पावर नहीं होगी। पर अब राष्ट्रपति से हम नीचे आ चुके हैं स्टेट लेवल पे, यहां पे गवर्नर साहब का डिस्क्रिशन चलता है, है थोड़ा बहुत। यही मैंने कहा 97% यही चैप्टर सेम है जैसे हमने यूनियन में पढ़ा था। अब जो 3% का जो थोड़ा बहुत खेल है वो यहीं पर ही है, ठीक है। जब कोई ऐसा मैटर जो गवर्नर साहब के या मैम के डिस्क्रिशन पे आता है, उनके विवेक के इस्तेमाल के लिए आता है कि साहब यहां पे तो कोई सीओएम की जरूरत नहीं है या यहां पे सीओएम है ही नहीं, तो सीओएम माने क्या, Council Of Ministers, मंत्री दल। जब ऐसा कोई मैटर आ जाए जो गवर्नर साहब के विवेक के ऊपर है, तब क्या होगा कि गवर्नर साहब जो बोलेंगे वही फाइनल होगा, उसके अलावा दूसरी कोई बात नहीं है। दूसरी बात करने का कोई पॉइंट ही नहीं है जहां पे संविधान ने कहा कि हाँ ये इनके विवेक के ऊपर है, हम नहीं जानते हैं, ये चाहे ये जैसा डिसीजन लेना चाहे ले लें। अब जब ये ले लेंगे डिसीजन तो इनका डिसीजन बाइंडिंग होगा, फाइनल होगा और वही लास्ट होगा। हो गया। अब इस डिसीजन को आप क्वेश्चन नहीं करोगे। Validity of anything done by the governor shall not be called in question, नहीं हो सकता है कि इस ग्राउंड पे कि क्या उनको विवेक अपना यूज करना चाहिए था या नहीं करना चाहिए था, ही ऑट टू और नॉट ऑट टू, इस बात पे अब चर्चा नहीं होगी कि करना था कि नहीं करना, कर दिया, हो गया, डन, ओवर। अब सीओएम क्या करता है, ये जो एडवाइस देता है, ये एडवाइस जो इनको मिली है, जो सलाह मिली है गवर्नर साहब को या मैम को, this can not be inquired into in any court of law. क्यों? ये किसी कोर्ट ऑफ लॉ में चैलेंज नहीं होगी, क्योंकि इन्होंने क्या एडवाइस दी है इनको, ये इस बात पर चर्चा नहीं हो सकती। क्यों नहीं हो सकती? क्योंकि ऐसा सीओएम जब एडवाइस देता है तो वो इंटीमेट होती है और वो कॉन्फिडेंशियल रिलेशनशिप की एक जैसे कहते हैं कि उसकी उसको दरकिनार कर दिया जाएगा अगर गवर्नर साहब इनकी बुला, इनकी भेजी हुई एडवाइस को लेकर चले जाएं कोर्ट में। जैसे हमने पढ़ा था प्रेसिडेंट के चैप्टर में, जब प्रेसिडेंट साहब एडवाइस लेते हैं अपने प्राइम मिनिस्टर से, तो क्या उस एडवाइस को वो लेके जाए, वो लेके चले जाए कोर्ट में? अब पीएम कहेंगे या सीएम कहेंगे यहां पे कि मैंने आपको एडवाइस दी थी, वो सिक्योरिटी की बात थी, वो कॉन्फिडेंशियलिटी की बात थी, वो हमारी आपके तालमेल की बात थी, और आपने जाके उसको कोर्ट में कर दिया, कोर्ट में जाके बात पब्लिक हो गई। अब क्या करूं मैं, ऐसे कैसे काम चलाऊं, मैं ऐसे कैसे काम करूंगा, अपना काम चलाऊं अपना? तो इसलिए बोला जा रहा है कि जब भी ये एडवाइस देंगे अपनी, ये एडवाइस पहली बात तो बाउंड, ये पहली बात तो ये एडवाइस बाइंडिंग होगी जहां तक कि इनका डिस्क्रिप्शन नहीं चलता है, और इनकी जो एडवाइस दी जाएगी ये एडवाइस कभी भी किसी कोर्ट ऑफ लॉ में क्वेश्चन नहीं होगी कि इन्होंने ऐसी एडवाइस क्यों दी, क्या दी, क्यों, क्यों नहीं दी, तो इस बात पर चर्चा नहीं होगी। क्यों? क्योंकि ये मंत्री दल और एक गवर्नर साहब का प्राइवेट मैटर है। हालांकि है जनहित के लिए, ये सरकारी काम करने के लिए है, पर जो एडवाइस टेंडर कर रहे हैं, जो एडवाइस दे रहे हैं, this advice is intimate, this advice is personal. अभी अगर मैं अपने एचओडी के साथ या मैं अपने किसी और डिपार्टमेंट के लोगों के साथ बैठ के कोई चर्चा करूं, तो उस चर्चा को कोई जना अगर बाहर ले जाए तो ये मेरे तो ये मेरे ट्रस्ट की ब्रीच है, ये मेरे भरोसे की ब्रीच है। इसलिए हम इस भरोसे के ब्रीच को कहीं तोड़ना नहीं चाहेंगे, हम इस भरोसे के ब्रीच को हमेशा कॉन्फिडेंशियल रखेंगे, सॉरी, हम इस भरोसे को हमेशा कॉन्फिडेंशियल रखेंगे। ठीक बात हो गई, ये बात समझ में आ गई हमको कि ठीक है, इनकी जो एडवाइस है पहली बात तो बहुत अहम, बहुत अहम है और बहुत कॉन्फिडेंशियल है। तीसरी, जब शमशेर, जब शमशेर सिंह केस हुआ 71 में, इस केस में गवर्नर के लिए बोला गया कि गवर्नर साहब को अपने सीओएम के द्वारा दी हुई एडवाइस पे एक्ट करना है, अमल करना है, जहां तक कि उनका डिस्क्रिप्शन चलना नहीं है। जहां उनका डिस्क्रिप्शन चलना है बस वहां पर, वहां पे अपना विवेक को इस्तेमाल कर सकते हैं, अदरवाइज नहीं कर सकते हैं। साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने और एक बात बोली, उन्होंने बोला कि he is not required to act personally without aid and advice of the of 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 his council of ministers, otherwise तो हम वापस ब्रिटिश काल में पहुंच जाएंगे। अगर ब्रिटिश काल में नहीं जाना है, अगर डेमोक्रेसी को सच्चे रूप से जाहिर करना है, सच्चे रूप से रियलाइज करना है, that means जनता के द्वारा चुने हुए लोगों की एडवाइस एक नॉमिनल हेड को माननी पड़ेगी। ठीक बात हो गई, ये बात समझ में आ गई। अब यहां पे समझ में आया कि जहां जहां पे संविधान ने बोला हुआ है कि गवर्नर साहब का सेटिस्फैक्शन चाहिए, governor has to be satisfied कि कब ये एक्शन होना है, कब ऑर्डिनेंस आना है, that means वो गवर्नर का पर्सनल सेटिस्फैक्शन नहीं है, वो सेटिस्फैक्शन है but it is satisfaction of the council of ministers. बस यहां पे हम जब बोलते हैं कि साहब गवर्नर साहब is satisfied, governor साहब is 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 actually very happy कि हाँ ये डिसीजन होने जा रहा है, that means कि सीओएम की जो एडवाइस है that is satisfactory. COM की जो एडवाइस है वो एकदम पूरी वेल इन्फॉर्म्ड है, वेल इन्फॉर्म्ड है, लॉजिकल है। इसके अलावा वो जो एडवाइस है वो भैया सच्चे रूप से बनाई गई है और उस एडवाइस में कोई झूठ नहीं है, तो वो एडवाइस लॉजिकल है, ट्रू है, and it is <clears throat> and it is satisfactory to the nature कि अब और कुछ इससे ज्यादा आगे इसमें कुछ बिगड़ेगा नहीं, बियॉन्ड रीजनेबल डाउट हम, हम इसको मान चुके हैं, यही है, ठीक है, मान लिया। तो ये इनको दे दिया गया है। शमशेर सिंह केस के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने हियरिंग करते हुए ये बोल दिया। 164 पे आ जाओ अगले आर्टिकल पे। इसने बोला कि देखो जब अब जो, अब जो मिनिस्टर्स आए हैं इनको देखते हैं क्या कर रहे हैं। तो पहली बात तो गवर्नर मैम ने अपॉइंट किया सीएमजी को, ठीक बात हो गई, सीएमजी अपॉइंट हो गए। सीएमजी क्योंकि हाईएस्ट मेजोरिटी लेके आए, सबसे ज्यादा ये लीडर थे उस पार्टी के, ये जीत गए। अब सीएम साहब ने बोला कि मैम प्लीज मैं ऐसे मंत्री दल को चुनना चाह रहा हूं, तो प्लीज आप एक काम कीजिए, मैंने आपको जो एडवाइस दी है इस एडवाइस पे अमल कीजिए और इन सबको अपॉइंट कीजिए। क्या ये किसी को भी अपॉइंट कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं, नो सॉरी। पहली बात तो गवर्नर साहब हर किसी को अपॉइंट नहीं कर सकते हैं, ये अपॉइंट करेंगे जो लार्जेस्ट मेजॉरिटी प्रूव कर सकता हो, ठीक है, लार्जेस्ट मेजॉरिटी, लार्जेस्ट पार्टी या कोalition ऑफ पार्टीज या alliance of parties, pre election post election जैसे भी हो। जो याद है हमने एक पूरा डेमोक्रेसी की चार लैडर पढ़े थे, जो हमने कहा था कि गवर्नर साहब को चाहिए पहले इस पार्टी से बात करें या कोalition से बात करें, फिर इससे बात करें, फिर इससे बात करें, फिर इससे बात करें, ऐसे करके चार आए थे। मैंने कहा था कि अगर ये आप फॉलो करते रहोगे, ये कौन से कमीशन की रिकमेंडेशन थी, याद आई आपको? तो अब ऐसे हमने बोला कि ये साहब इनका सीएमजी का ये मंत्रिमंडल है जो सीएमजी के ही पसंद के लोग हैं। यहां पे हम एक चीज का डिस्कशन करेंगे कि दोस्ती का, दोस्ती कितनी अहम होती है। एक सीएम उसको अपॉइंट करता है अपना स्टेट का एजुकेशन मिनिस्टर, अपना एग्रीकल्चर मिनिस्टर, जिस पे उसको भरोसा हो, जिस पे उसको ट्रस्ट हो कि ये तीन साल चार साल बाद जाके दल नहीं बदलेगा, ये तीन साल पांच साल बाद जाके अब मेरे बताई हुई बात को कहीं बाहर जाके बोलेगा नहीं। यही दोस्ती का एक बहुत इंपॉर्टेंट पहलू भी है। और जैसा अलग सर ने कहा भी है, ए, वो मुझे एक दिन बता भी रहे थे कि दोस्ती एक ऐसा पहला, एक ऐसा रिश्ता, एक ऐसा रिश्ता होता है जो हम खुद से बनाते हैं, खुद से चुनते हैं, पहली बार चुनते हैं। और जाहिर बात है कि हम सबको ना एक ऐसा दोस्त चाहिए कि जिससे हम कभी कुछ ज़्यादा हमें बात नहीं करनी पड़े, कोई फ़र्क नहीं पड़े, बस हम आंखों ही आंखों में उसको हालचाल अपना बता सकें। वो हमसे इशारे में पूछे कि तो, और हम इशारों में कह दें कि ठीक है। सो, ऐसे तमाम पचास साठ दोस्तों से ज़्यादा बेटर होता है केवल एक अपना दोस्त जो जिसको पता हो कि बिना बोले ही कि क्या सही है, क्या ठीक है। तो यहां पर हम देखते हैं कि सीएम जी का अपना कैबिनेट है, सीएम जी की अपनी ये वो पसंद के लोग हैं जिनको वो उन्होंने जिनको उन्होंने यहां बनवाया है अपना मिनिस्टर। अब ऐसे चार राज्य हैं, छत्तीसगढ़, झारखंड, एमपी और उड़ीसा, जहां पे क्या होता है कि यहां पे एक ट्राइबल मिनिस्टर और होंगे साथ में, minister in charge of the tribal welfare. तो एक ट्राइबल वेलफेयर होंगे क्योंकि इन राज्यों में क्या है, इन राज्यों में जनजातियां हैं, इन राज्यों में ट्राइब्स काफी सारी हैं। पहले बिहार में हुआ करती थी, पर अब बिहार को हमने हटा दिया है। बिहार को बोला है कि अब आपको जरूरत नहीं है इस, इस मिनिस्टर की, क्योंकि यहां पे क्या है, बिहार में अब जो जनजातियों का इलाका है, पहली बात तो वो शेड्यूल्ड एरिया बहुत कम हो गया है।
और जनजातियां जो हैं वो बिहार से कट के ज्यादातर झारखंड में हैं। तो अब बिहार में ज्यादा इसके शेड्यूल्ड एरिया के लिए जरूरत नहीं है, और 2006 में नाइन्टी फोर्थ अमेंडमेंट के थ्रू हमने स्टेट ऑफ बिहार को इस लिस्ट में से अलग कर दिया है। तो ये भी आर्टिकल ने बोला था कि स्टेट ऑफ, ये पहले 5 हुआ करते थे, अब 4 हैं। यहां पे होना चाहिए एक minister in charge for the tribal welfare, जो इस बारे में, इस बारे में बात करे, इस बारे में काम करे कि इन लोगों का कैसे भला होगा जो लोग दबे कुचले गए हैं, जो लोग ऑप्रेस्ड हैं, जो लोग वर्षों से बरसों से जिनके ऊपर, अ, शोषण हुआ है। तो उनके लिए एक minister in charge for tribal welfare हमारे, हमारे यहाँ पे स्थापना है इन 4 राज्यों में। ठीक है, ये हो गई बात हमारी। अब आगे चलो, अब यहां बोला जा रहा है कि कितने भाई मेंबर हों, कि ये कितने इसमें हमारे council of ministers में कितने लोग हों। तो जितने मिनिस्टर हो सकते हैं हम नहीं जानते कितने होंगे, वो 15% ऑफ टोटल स्ट्रेंथ से कम होने चाहिए जितनी विधानसभा है। और यही बात आर-, यही बात आर्ग्यूमेंट थी वहां पे भी, लोकसभा में भी, कि जितना मंत्रिमंडल है हम नहीं जानते कितना हो, पर वो लोकसभा के 15% की पॉपुलेशन से ज्यादा नहीं हो। ठीक है, दूसरे वो 12 लोगों से कम नहीं हो। दोनों एक तरफ परसेंटेज है, एक तरफ नंबर है, याद रखना। यहां बोला गया है percentage of total population of total, total strength के जितनी आपकी असेंबली की स्ट्रेंथ है, हम नहीं जानते कितनी भी हो सकती हो, पर इस स्ट्रेंथ के 15% से ऊपर नहीं जाए नंबर। और जाहिर बात है कि 12 से कम नहीं हो, क्योंकि 12 से कम होगा तो फिर आपका डिपार्टमेंट आप सारे संभालोगे कैसे। ठीक बात हो गई, ये बात समझ में आ गई। दूसरा जो अमेंडमेंट आया जो कि नाइन्टी फर्स्ट से ही आया था, दोनों के दोनों आए थे, तो ये बोला गया था कि अगर कोई भी मेंबर डिस्क्वालीफाई हुआ ऑन द ग्राउंड्स ऑफ आया राम गया राम, जो कोई भी मेंबर जो डिस्क्वालीफाई हुआ है on the grounds of disqualification, sorry defection, that means वो मंत्री भी नहीं रह सकता। जैसे हम हिंदी फिल्मों में देखते हैं कि अगर आप अपने माता पिता के नहीं हुए तो आप मेरे कैसे होगे, आप मेरे क्या होगे, तो ऐसे ही बात है। अगर आप अपनी पार्टी के नहीं हुए, अगर आप अगर आप मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली नहीं रहे, अगर आप मेंबर उस पार्टी के नहीं रहे जहां से आप चुन के आए थे, तो जाहिर बात है आप मिनिस्टर होके क्या करोगे, क्यों आप मिनिस्टर होगे, नहीं हो सकते आप मिनिस्टर, सॉरी आप you are disqualified, you are you defected to another party, so you can go bye, जाओ आप, हम नहीं जानते आपको। अब जो मिनिस्टर्स हैं they hold office during the pleasure of the governor. क्या यहाँ प्लेजर ऑफ गवर्नर माने जब तक गवर्नर साहब का सुख है तभी तक, पक्का क्या लगता है? खैर, अब जो सीओएम है he that is collectively responsible to the legislature, and this is the bedrock, this is the touchstone, foundation stone of our democracy. इसको ब्रैकेट में लिख लो अच्छे से, मैं दो तीन बार बोल भी चुका हूं, ये बहुत जरूरी है ये लाइन कि बेडरॉक ऑफ, अगर हमारी कोई पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी के बारे में पूछेगा कि हाँ साहब आपका पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी कैसे हम माने कि हाँ आपका पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी जो है बहुत बहुत सॉलिड है, बहुत साउंड है, तो उसका आंसर यही है कि साहब हमारा जो council of ministers होता है वो कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल होता है to the house that it came from.
ठीक हो, ठीक बात है। अब ये गवर्नर जो होंगे, they shall, he shall administer the oaths of office and secrecy to a minister. एक मंत्री जी को जब चाहे वो सीएम हो या कोई और, या कोई और भी, कोई और अपने मिनिस्टर हो, फर्क नहीं पड़ता, एक किसी मंत्री को ओथ दिलवाते हैं उस स्टेट के गवर्नर। ठीक है। अब इन गवर्नर साहब ने जब ओथ दिलवाई तो इन्होंने दो तरह की ओथ दिलवाई। इन्होंने कहा पहली तो ओथ ये होगी शपथ, कि आप अपने ऑफिस की शपथ ले रहे हो, अपने कार्य, अपने कार्यालय के लिए एक शपथ ले रहे हो। दूसरा, आप एक सीक्रेसी की ओथ ले रहे हो, आप एक अपने आप से वादा कर रहे हो आज भगवान के सामने जनता को देखते हुए कि साहब मैं कोई काम जो करूंगा वो बहुत ही ज्यादा सीक्रेट होना चाहिए जहां तक कि उसकी नीड है। ठीक है। अब इनका जो सैलरी मिलता है, जो इनको अलाउंस मिलते हैं, भत्ते मिलते हैं, it is determined by the state legislature, क्योंकि उसी स्टेट के काम कर रहे हैं ये। जाहिर बात पार्लियामेंट क्या उसमें हाथ देगा, पार्लियामेंट को क्या लेना देना है, पार्लियामेंट का आप जानो, आपके मंत्री हैं। खैर, फिर इसके बाद ये जो मिनिस्टर हैं, they are not a member of the state legislature for any period of 6 months, consecutive months, shall cease to be a minister. ठीक बात है, ये हम पहले ही पढ़ चुके हैं कि 6 महीने का समय है आपके पास, मैं आपको, मैं आपको कल मंत्री बना दूं अपना, ठीक है, पर फिर आपके पास 6 महीने हैं अब से लेके 6 महीने तक कि आप किसी ना किसी हाउस के मेंबर होके आ जाओ। अगर स्टेट में विधान परिषद भी है, लेजिस्लेटिव काउंसिल, that means आप लेजिस्लेटिव काउंसिल के मेंबर हो जाओ, ठीक है, चलेगा। नहीं है तो विधानसभा तो होनी चाहिए, विधानसभा के मेंबर आप 6 महीने बन के आओ हमारे सामने। याद है एक वेस्ट बंगाल के सीएम जो जीते थे इलेक्शन, तो वो कौन से कॉन्स्टिट्यूएंसी जीती थी बाद में इलेक्शन, क्योंकि पहली जगह से वो नहीं जीत पाई थी। खैर, अब ये बात हुई। फिर आगे बोला जा रहा है 166 में कि इस कंडक्ट ऑफ बिजनेस कैसे होगा, इस स्टेट की सरकार का कैसे काम, कैसे, कैसे क-, सारा कार्यकाल, कैसे सारा रोज के काम, फाइलें सब कुछ कैसे होंगी। तो हमने बोला कि सारे जो उस स्टेट की सरकार के जितने एग्जीक्यूटिव एक्शन हैं, they shall be taken, they shall be expressed to be taken, कि भले ही ना लिए जाएं पर बोले जाएंगे कि हाँ गवर्नर साहब के नाम से लिए जा रहे हैं। ठीक बात है। अब ये जो एग्जीक्यूटिव एक्शन लिए जा रहे हैं, they shall be authenticated in such manner, in such manner as may be specified in rules to be made by the governor. Governor माने गवर्नर बैठ के नहीं बना रहे सब काम, ये सब काम सरकार, सीओएम, चीफ मिनिस्टर, उनका ऑफिस सब कुछ बना के दे देता है, गवर्नर साहब के नाम से किया जाता है शासन हर चीज में। अब ये चीज प्रॉब्लम है यहां पे कि ऐसा नहीं हो कि अगर गवर्नर साहब के यहां से आया नहीं है ये ऑर्डर, कभी उनके हाथ से लिखा नहीं गया था, तो हम इस ऑर्डर को नहीं मानते। नहीं, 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 नहीं। Validity of an order or instrument which is so authenticated shall not be called into question on the ground that it is not an order or instrument made or executive, um, or, uh, executed by the governor. ये इतनी बड़ी लाइन का मतलब कुल मिला के ये कहने का, अगर ये जितना ऑर्डर, ये जितना एक्शन एग्जीक्यूटिव, जितना कार्य, जितना कार्य लिया जा रहा है, प्रशासन किया जा रहा है हमारे एक स्टेट में, अगर ये राजभवन से लिख के नहीं आया है।
पर भले ही नहीं लिख के आया हो, कोई बात नहीं, ठीक है, ये प्रिंसिपल सेक्रेटरी के ऑफिस से आया है जो स्टेट की सरकार के हैं, ठीक बात हो गई। अब आप प्रिंसिपल सेक्रेटरी हो यूपी के, लखनऊ में बैठे हो, आप राजभवन नहीं जा रहे हो, आपने कहा कि मैंने यहीं कहीं से एक नोटिस ड्राफ्ट कर दिया है, मैंने यहीं कहीं से सर्कुलर बना दिया है, अब ये सर्कुलर जाएगा यूपी के सारे 75 सारे डिस्ट्रिक्ट में, सब, सब जगह जाएगा। और अब कोई इस बात पे इसलिए कोर्ट नहीं जाएगा, इसलिए इस ऑर्डर को नहीं मानेगा कि ये राजभवन से नहीं आया है, ये तो आया है आपके ऑफिस से, प्रिंसिपल सेक्रेटरी के ऑफिस से, मैं नहीं मान रहा इस ऑर्डर को। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। जितना एग्जीक्यूटिव एक्शन लिया हो रहा है स्टेट में, वो सारा का सारा गवर्नर साहब के नाम पे लिया गया है, गवर्नर साहब के नाम से लिया जा रहा है, भले ही उनके ऑफिस से आए ना आए कोई बात नहीं। उसके नीचे जो उस, उसके नीचे जो ला, लास्ट एक ऑर्डर होगा, सबसे ऊपर जो लाइन होगी वो होगी by the order of the governor of the state. ठीक बात हो गई, आ गया। अब governor he will make rules for the more convenient transaction of the business of the government, के ये ही रूल बनाएंगे साहब बैठ के कि <clears throat> सारे काम कैसे होने हैं, रोज की उठक बैठक कैसे होगी, सारी काम होंगे। अब गवर्नर साहब क्या कर लेंगे, बना लेंगे वो, क्या नहीं बना पाएंगे? नहीं, सरकार बना के देगी। गवर्नर साहब से, से बोला जाएगा सर ये ऐसे हम अब, अब से हम कार्य करेंगे, या आपसे हम पेपरलेस होने जा रहे हैं, अब से हम आईपैड पे, मोबाइल पे या मैकबुक पे या किसी पीसी पे, लैपटॉप पे काम करेंगे, अब से हम अच्छे से उस तरीके से काम करेंगे। तो अब ये जो नए रूल्स बन रहे हैं फॉर मोर कन्वीनियंट ट्रांजैक्शन, ऐसे में ये आपके नाम से लिए जा रहे हैं, तो प्लीज आप दस्तखत करें ताकि ये बोल सके हम कि गवर्नर ने ये रूल बनाए हैं। ठीक बात है। And for the allocation among ministers for the said business, कि कौन सा डिपार्टमेंट क्या संभालने वाला है, क्या करने वाला है, वो चीज़ है। ठीक बात हो गई, ये क्लियर किया हमने। हम चले आगे सीएम की जिम्मेदारियां समझना है। ये हमने पिछली क्लास में भी देखी थी कि सीएम की जब जिम्मेदारी होती है अपने गवर्नर के प्रति, पहली ये कि साहब पूरी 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 तौर से ये बताओ कि मेरा Council Of Ministers क्या काम कर चुका है, क्या काम करने जा रहा है और क्या काम आगे करेगा जाके। ठीक बात है। To communicate to the governor of the state all decisions of the COM relating to administration affairs या प्रपोजल ऑफ लेजिस्लेशन, कि नए क्या क्या लाने वाले हैं हम और कानून। ठीक बात हो गई। पहला तो क्या प्रशासनिक और मैं कार्य करने जा रहा हूं, मैं और क्या क्या स्टेट में बड़े बड़े काम डील करने जा रहा हूं। दूसरे, मैं क्या कौन से नए कानून बनाने जा रहा हूं। दूसरा, गवर्नर <clears throat> के प्रति सीएम की जिम्मेदारी है to furnish such information relating to administration of affairs, के पहली बात तो वो कम्युनिकेशन अपना ब्रिज बना के रखें, दूसरा वो ऐसी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करें सेम चीजों के ऊपर, एडमिनिस्ट्रेटिव अफेयर्स के ऊपर और प्रपोजल फॉर लेजिस्लेशन। तीसरा, अगर गवर्नर चाहें तो अपने सीओएम से बोल, अपने सीएम से बोल सकते हैं, चीफ मिनिस्टर से, कि सर ऐसा है, मैं चाह रहा हूं आपके यहां से जो मेरे पास एक मंत्री जी आए थे, एक मेरे पास अपना आर्ग्यूमेंट लेके, मैं चाहता हूं आप उस पर चर्चा कर लो, आप और आपका पूरा मंत्रिमंडल, और उस चर्चा पे, क्योंकि आपने चर्चा नहीं करी अभी तक इसलिए वो मेरे पास भी आए, तो आप अपने उन अपने उन, उनको मंत्री जी को बुलाओ, उनसे बोलो कि सर क्या है आपके मन में, क्या कहना चाह रहे हो आप, उस पर आप उस पर आप करो कंसिडरेशन, उस पर आप करो चर्चा। तो ये गवर्नर साहब ये काम करवा सकते हैं अपने सीएम से।
अब जो मिनिस्टर्स हैं, ये विधानसभा या जितने हमारे हाउस होते हैं स्टेट्स में, उनके प्रति ये इनके कितने अधिकार हैं, कि उनके लिए कितने अधिकार हैं। अब एक ये अगर कोई मेंबर है विधान परिषद का, मान लेते हैं, ठीक है, तो इतने सारे स्टेट्स में हमारी विधानसभाएँ हैं, ठीक, ये अपने यहाँ पे विधान परिषद है, ठीक है। अब विधान परिषद का, लेजिस्लेटिव काउंसिल का एक member has the right to speak and can take part in the proceedings of Vidhan Sabha. Vidhan Parishad का मेंबर यहां से उठ के विधानसभा में जा सकता है, यहां जाके बैठ सकता है, बातचीत कर सकता है, पर यहां वोट नहीं दे सकता। सॉरी, वोट देने का अधिकार नहीं है। वोट देने का अधिकार उन लोगों को होगा जो यहां के मेंबर हैं, जो यहां इसी के मेंबर है। उल्टा भी हो सकता है ये चीज, विधानसभा का कोई मेंबर जाके बैठ सकता है विधान परिषद में, जो मंत्री है, और जाके वहां प्रोसीडिंग देख ले, वहां की सारी चर्चाएं सुन ले, सब बात करे आए, लेकिन वहां जाके वो वोट नहीं देगा, ठीक है। Every minister <clears throat> every minister shall have the right to speak and can take part in the proceedings of the house that is member of or other house also, पर वो वहां जाके वोट नहीं देगा। ठीक बात हो गई। अब इसके आगे चल रहे हैं हम छोटी-छोटी चीजों पे। हम ये कहेंगे कि इनकी शपथ क्या है, कितना इनका टर्म है, कितनी इनकी सैलरी है। तो शपथ लेने के लिए तो हमारे यहाँ कुछ पॉइंटर्स हैं। पहला पॉइंट ये है कि मैं संविधान के प्रति सच्ची आस्था, सच्ची श्रद्धा सब रखूंगा, मैं देश की सॉवरेंटी, इंटेग्रिटी बचा के रखूंगा। ठीक बात है, बहुत अच्छी बात है। फिर इसके बाद मैं अपनी डिस्चार्ज करूंगा अपनी ड्यूटीज बिल्कुल फेथफुली, बिल्कुल कॉन्शियंशियसली, बिल्कुल अपने चित्त को सलामत रख के, बिल्कुल अपने जिसे कहते हैं मेरे अंदर की जो चेतना है उसको, उसको संभाले रखते हुए मैं एकदम ऐसा एकदम इनसेंसिटिव होकर डिसीजन नहीं लूंगा, मैं फेथफुली डिसीजन लूंगा, कॉन्शियंशियसली। मेरी जो कॉन्शियंस है, मेरी जो अंतरात्मा है, मैं उसकी आवाज सुन के डिसीजन लूंगा। साथ ही मैं हर मैनर ऑफ लोगों के प्रति सही काम करूंगा और बिना किसी फेवर के, बिना इलविल के, बिना फियर के, बिना किसी, किसी डर के जो कानून में होगा मैं वो काम करूंगा। ठीक बात है। ये इनकी ओ, ये इनकी ओथ हो गई जो ऑफिस के लिए ली गई है। ठीक है। अब जो सीक्रेसी के लिए ओथ है वो यही है कि मिनिस्टर स्वेयर करता है, मिनिस्टर शपथ लेता है कि मैं ऐसी कोई भी बात डायरेक्टली या इनडायरेक्टली कम्युनिकेट नहीं करूंगा किसी ऐसे पर्सन से जिसका कि ताल्लुक नहीं हो मेरे काम से। ठीक, ठीक बात है। यानी कि मीडिया हो, यानी कि कोई और थर्ड पर्सन हो, कोई इधर उधर का कोई और उनका कोई, अ, साथ का हो, इधर उधर का हो, उनको वो बताएंगे नहीं, ना लिख के बोलेंगे, ना, ना लिखित में, ना, ना वर्बली कि मैं ऐसा काम करने जा रहा हूं, मेरे पास ऐसा कॉपी आई है या फाइल आई है। ठीक बात है। जो इनकी सैलरी है that is determined by the state legislature. और एक मिनिस्टर को एडिशनली कुछ और भी चीजें मिलती हैं, जैसे क्या क्या जो हमें पता है क्या क्या मिलती हैं, समट्यूरी अलाउंस, कई बच्चों को अब तो आंसर पता चल चुका है इसका सम्प्टुअरी मतलब क्या होता है, क्योंकि आदित्य सर ने पढ़ा रखा है ये। फिर फ्री अकोमोडेशन, जो मिनिस्टर्स को जो आवास मिलता है लखनऊ में जैसे विधानसभा में, और इसके अलावा कुछ ट्रैवलिंग अलाउंस, कुछ मेडिकल फैसिलिटीज, फिर कुछ टेलीफोन, फिर सारे इंटरनेट, ये सारे तमाम इनको सुविधा, सुख सुविधा इनको मिल दी जाती है कि आप संभालो सर, आपको काम करना है बहुत सारा, और please take help, take all help that you that you need. ठीक है, अब इनकी क्या जिम्मेदारियां हैं? पहली जिम्मेदारी जो इनकी है वो है कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी, सामूहिक, एक साथ, सबकी एक साथ, एकजुट रिस्पॉन्सिबिलिटी। यानी कि ये जितना मंत्री दल है, इसमें जो काली सफारी सूट पहने हुए हैं ये गवर्नर साहब हैं, तो इनको मंत्रिमंडल का हिस्सा मत समझना, ठीक बात है। अब जो मंत्री दल है, it is this owns this owns joint responsibility to, to the legislative assembly for all their acts of omission and commission. Omission माने होता है इनएक्शन, इनएक्शन मतलब काम ना करना। जैसे आप जब जी एस फोर एथिक्स का सिलेबस पढ़ते हो ना, जब उसमें एक जगह आता है ब्राइब लेना, रिश्वत लेना, तो रिश्वत की डेफिनेशन क्या होती है रिश्वत लेने की, आ, इसकी करप्शन की, ब्राइबरी की, कि अगर आप किसी भी एक्ट ऑफ ओमिशन और कमीशन के लिए अगर आपने कुछ पैसा लिया है जिसका कि लेने के लिए आपका कोई औचित्य नहीं था, तो वो ब्राइब है। <clears throat> तो आपने कोई भी काम ना करने के प्रति जो आपने ओमिट किया है वो काम नहीं किया है, या ऐसा कोई भी काम जो आपने किया है जिसको हम एक्शन बोलते हैं, तो इन सारे चीजों के प्रति आपकी जिम्मेदारी है इस हाउस के लिए। ये हाउस आपसे सवाल पूछेगा, जैसे पार्लियामेंट में एमपी पूछते हैं अपने पीएम से, Council Of Ministers से, सरकार से पूछी जाती है, ऐसे ही स्टेट में मंत्री दलों से सवाल पूछा जाता है यहां पे। ठीक बात है। अगर इस हाउस ने एक बहुत बड़ा डिसीजन ले लिया है जिसका नाम है NCM, no confidence motion, that means अगर ये पास हो गया है, that means all the ministers have to resign in including from those from legislative council. अगर विधानसभा और विधान परिषद दोनों है एक स्टेट में, और विधानसभा ने कह दिया है अविश्वास प्रस्ताव पास, ये सरकार पे हमें विश्वास नहीं है, इस सरकार से हमें कोई लेना देना नहीं है, ये सरकार जो है इसने हमारी मेजोरिटी खो दी है, हमारा ट्रस्ट खो दिया है, दैट मीन्स वो सरकार खत्म हो जाएगी। उस सरकार का अगर कोई मंत्री लेजिस्लेटिव काउंसिल, विधानसभा सॉरी विधान परिषद से आया है, he can also very well go away, जा सकते हैं आप, बहुत बहुत थैंक यू। तो ये हमारा बेडरॉक है। एनसीएम पास हुआ, ओवर, सरकार के लिए अब कोई रास्ता नहीं है, अब नहीं कोई सुप्रीम कोर्ट, गवर्नर, स्पीकर, अब कुछ नहीं सर, ये गए, ये पास हुआ, यू आर ओवर, अब नई बात छिड़ेगी, अब नई बात होगी। अब यहां पे ही सीओएम कभी कभी कुछ चालाकी भी कर सकते हैं, ये कह सकते हैं गवर्नर को हम कि हम आपको एडवाइस दे रहे हैं टू डिसॉल्व द असेंबली पहले ही, अपने समय से, अपने पांच साल के समय से पहले ही हम चाहते हैं कि गवर्नर साहब आप प्लीज एक आदेश पारित करो that you are dissolving this assembly.
आप इसको हटा सकते हो। गवर्नर बोलेंगे हैं मैं हटा सकता हूँ, पर मैं हटाऊं क्यों? तो सीएम बोलेंगे देखो साहब, मैं इसलिए आपसे कह रहा हूं क्योंकि ये जो इलेक्टोरेट है, ये जो चुन के आए हैं ये लोग, ये लोग ना पूरी पूरी तौर से स्टेट की इलेक्टोरेट को रिप्रेजेंट नहीं कर रहे हैं। कि ये कह रहे हैं सीएम साहब ऑन द ग्राउंड के कारण ये है कि ये जो हाउस है, ये जो विधानसभा बनी है इस बार की, it does not represent the views of the electorate faithfully. कि हमें हम मुझे ऐसा लग रहा है ये जो हाउस है यहाँ पे, इस हाउस में जो लोग हैं ये सही तरीके से पूरे पूरे तौर से अपने स्टेट के लोगों को रिप्रेजेंट नहीं कर रहे हैं और ये कुछ ही तरीके की बातें कर रहे हैं, दूसरी बातें नहीं कर रहे हैं, और मैं चाह रहा हूं फिर से इलेक्शन हो जाए दोबारा से। गवर्नर साहब बोलेंगे सीएम साहब मैं आपकी बात मान लूं, पर आप मुझे ये बता दो क्या आपके पास हाउस में मेजोरिटी है? सीएम सीएम बोलेंगे हाँ होगी, क्यों नहीं होगी? तो बोलेंगे आप एक बार मुझे मेजोरिटी दिखा दो। Governor may not oblige the COM. वो बोलेंगे मैं नहीं मान रहा, आप एक बार मुझे अपना कॉन्फिडेंस दिखा दो कि हाउस में आपके पास कॉन्फिडेंस है कि नहीं। ये बोलेंगे अच्छा मैं दिखा रहा हूं, और अगर उन्होंने दिखा दिया सीएम ने कि कॉन्फिडेंस है मेरे पास हाउस का, और मैं तब भी कह रहा हूं आपसे कि इस हाउस को डिसॉल्व करो, मेरे पास पांच साल का कार्यकाल था, लेकिन मैं पहले ही आपसे कह रहा था कि इस हाउस को छोड़ो, इस हाउस को जाने दो, या हाउस नहीं मान रहा है, दैट मीन्स उस हाउस को अब ओवर कर दो, अब उसकी जरूरत नहीं है। पर यही अगर सीएम साहब, सीओएम अपने पूरा मंत्री दल, अगर इनका अपनी मेजोरिटी नहीं जीत पाया इस जगह से, तो गवर्नर साहब बोलेंगे इसलिए कह रहे थे ना तुम कि इसको भंग करो, इसीलिए कह रहे थे अपनी नाक बचाने के लिए, तो फिर फिर शायद भंग ना हो। ठीक है, अब यहां पे जो कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी एक और चीज कहती है कि कैबिनेट के जो डिसीजन होंगे, जो सीएम साहब की अपनी जो कैबिनेट है, अभी आगे देखते हैं कैबिनेट में क्या क्या लोग हैं, तो सीएम की अपनी कैबिनेट है जिसमें उनके बहुत ही अच्छे दोस्त, अच्छे उनके साथी हैं। अब ये जो कैबिनेट है इसमें जो डिसीजन लिए जाएंगे, ये decision they are binding on all cabinet members and other ministers also, सारे के सारे, चाहे वो अब चाहे वो मीटिंग में आए चाहे ना आए, चाहे कुछ कोई फर्क नहीं पड़ता, और सारे मिनिस्टर को अपना अपने कैबिनेट के डिसीजन को डिफेंड करना पड़ेगा। अगर वो डिफेंड नहीं कर रहे हैं, अगर वो डिसएग्री कर रहे हैं कैबिनेट के फैसले से, that means he can resign, वो जा सकते हैं, अब हमें उनकी जरूरत नहीं है। तो कुल मिला के कहना क्या चाह रहा हूं मैं, मैं कहना चाह रहा हूं कि एक है कैबिनेट, ठीक है, यहां इसको मैं सीबी लिख रहा हूं, फिर एक आएगा अपना, इसको और मोटा करते हैं, ठीक है, तो यहां पे ये है हमारा सीओएम। अब यहां पे कई सारे मेंबर्स हैं, ये भी बैठे, इन्होंने ले लिया अंदर ही अंदर फैसला। अब क्योंकि आप हमारे मंत्री दल के मेंबर हो, आप हमारे मंत्री दल के तो मेंबर हो, जितने ये सारे हो, तो अंदर से जो फैसला लिया गया है इस फैसले को आपको भी मानना पड़ेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है, कोई दूसरी बात सुनी नहीं जाएगी। अगर इसमें से एक मेंबर उठ के कहते हैं भाई कोई मिनिस्टर हैं, वो कह रहे हैं मैं तो यहां बैठा हूं, मुझे नहीं पता आप अंदर जाके क्या फैसला ले आते हो, मैं कैसे मानूं, मैं ये है क्या, ये कुछ भी आप बोलोगे मानूंगा, तब इनसे बोला जाएगा कि एक काम कीजिए, फिर आप यहां से हमारे यहां से बाहर का रास्ता देख सकते हैं, ये आप चले जाइए बाहर, हमें आपकी जरूरत नहीं है।
ठीक है, ये इनको बोला गया कि हमें तो आपको हम जो फैसला लेंगे आपको मानना पड़ेगा, otherwise you can go by. तो इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी की तरफ चलते हैं। मिनिस्टर्स तभी तक ऑफिस होल्ड करते हैं, जो इनका टर्म है, जो हम बात करना चाह रहे हैं यहाँ पे, इनका टर्म है तब तक जब तक कि गवर्नर साहब इनसे खुश हैं, गवर्नर साहब का प्लेजर ये एंजॉय कर रहे हैं। यानी कि मिनिस्टर जी इन कभी भी रिमूव किया जा सकते हैं जब सीओएम चाहे कॉन्फिडेंस मौजूद, चाहे सीओएम के पास कॉन्फिडेंस हो चाहे ना हो, असेंबली का फर्क नहीं पड़ता। अगर सीएम ने ओपिनियन दे दी, सीएम ने बोल दिया, चीफ मिनिस्टर ने कि मुझे ये ना तो ये मंत्री पसंद है, ना ये मंत्री मेरी बात सुनता है, तो अब इस मंत्री को प्लीज गवर्नर साहब या तो आप डिसमिस कर दो, नहीं तो मैं इनसे इस्तीफा मांग, मांग लूंगा। अगर इस्तीफा नहीं देते हैं देन गवर्नर साहब you can dismiss him, sorry आप बोल सकते हो उनको। Governor removes a minister only on the advice of the CM, कि जब इनकी एडवाइस आ जाएगी फिर उनको मानना पड़ेगा गवर्नर साहब को कि अब तो मंत्री को भाई कोई ऑप्शन ही नहीं है, तुम्हारे सबसे बड़े भाई ने बोल दिया है कि अब तुम जा सकते हो यहाँ से, जाओ यहाँ से, चलो, तो हो गया। जब भी डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होगा या डिससेटिस्फैक्शन होगा with the performance of a minister, तब सीएम साहब कह सकते हैं कि प्लीज या तो इस्तीफा दे दो, नहीं तो गवर्नर को बोलता हूं आपको धक्के मार के बाहर निकाले जाएंगे, ये भी हो सकता है। तो इज्जत से अपने आप इस्तीफा देके चले जाओ यहाँ से। फिर इसको हम बोलते हैं कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी, कि <clears throat> गवर्नर साहब डिसमिस करते हैं तो एक बार में तीन चार को भी कर दें, पांच छह को भी कर दें, कितनों को भी कर दें, क्या फर्क पड़ता है। अगर सीएम ने बोला है तो करना पड़ेगा। अब कोई लीगल रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है इनकी। ये क्या चीज आई सर? ये आपने बहुत पहले पढ़ाया था आदित्य सर हमको, और आपने पढ़ाया था तो आपने ये बताया था कि किंग कैन डू, क्या आगे क्या बताओ, king can do no dash dash, एक और dash, king can do no harm. मतलब ये लाइन कहां से आई सर? तो ये लाइन आई थी जो कंट्री हम पे रूल करके गई है, उस कंट्री ने अपने यहां एक सिद्धांत बना रखा था कि राजा कभी कोई काम गलत नहीं करेगा, राजा कभी गलत नहीं करेगा। तो राजा का हर जो एक्शन होता था या अभी भी जो होता है, जो मोनार्क वहां का जो एक्शन लेता है, चाहे इससे पहले क्वीन एलिजाबेथ थी या आप जो किंग चार्ल्स हैं या उसके पहले जो किंग जॉर्ज हुआ करते थे, तो वहां पे क्या है सिद्धांत? वहां पे सिद्धांत ये है कि अगर कोई राजा ने कोई एक्शन लिया है, जैसे राजा ने कहा है कि मैं कल जाऊंगा स्कॉटलैंड और मैं वहां जाके मैं वहां के लोगों से मिलूंगा, ठीक बात है, मिलो, अच्छी बात है। अब वहां जाके आप किसी को वादा देके नहीं आओगे राजा कि चलो कल से स्कॉटलैंड आजाद हो जाएगा इंग्लैंड से, नहीं नहीं नहीं, ये नहीं हो सकता है। ठीक है, आप वहां जाओ तो आपके वहां जाने के लिए भी जो एक्शन आपने लिया है कि वहां यहां से प्लेन में बैठ के आप वहां जाके उतरोगे, इस एक्शन को कोई एक मिनिस्टर होगा जो रेटिफाई कर रहा होगा। ठीक बात आई? मतलब मैं कह रहा हूं कि एक है ये किंग का ऑफिस, ये वहां के किंग है, ठीक है। अब ये हमारा है सीओएम।
ठीक है, तो ये क्या है, ये सरकार है, ये हेड ऑफ स्टेट है वहां के मोनार्क। अब ये जो भी एक्शन लेंगे, तो अगर मान लेते हैं कि इन्होंने कुछ एक्शन लिया है, ये एक्शन लिया है इन्होंने, अब ये सारे के सारे जो एक्शन हैं, ये सारे के सारे एक्शन, ये एक बार इनकी मैपिंग होगी सीओएम से निकलने वाले वन टू वन। कैसे कैसे मैं बोल रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि एक इनका एक्शन इसके प्रति कोई मिनिस्टर होंगे, जो इस मिनिस्टर, जो ये मिनिस्टर हैं ये बोलेंगे कि सर हाँ आपने एक्शन लिया है, ठीक है मैं साइन कर रहा हूं उस पर, ठीक है आप एक्शन ले सकते हो। ये जो मिनिस्टर होंगे, मान लो इन्होंने ये एक्शन लिया है, ये मिनिस्टर होंगे इन्होंने ये एक्शन लिया है, ये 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 ये, तो ये क्या हुआ, हमने बोला कि किंग कभी गलत काम कर ही नहीं सकता है, किंग को आप कभी भी वहां किसी कोर्ट में लेके नहीं जा सकते हो। किंग के किसी एक्शन के लिए मोनार्क, वहां का जो रूलर है, वहां का जो राजा है या रानी रही थी, तो इस राजा को कभी आप कोर्ट ऑफ लॉ में ना घसीट दो, क्योंकि राजा है ये वहां का, जिसे कहते हैं ऊपर से दीन इलाही है ये वहां के। अब ये दीन इलाही को आप कभी कोर्ट के दरवाजे में नहीं लेके आओगे उनको, ये नहीं, ये ये इनके पास डिवाइन पावर है, इनके पास अलौकिक दिव्य शक्ति है, ऐसे बोला गया है, ठीक है। तो इसीलिए कहते हैं कि वहां पे king can do no harm. अब इनके हर एक्शन को रेटिफाई करता है एक एक मिनिस्टर। ये India में फॉलो, ये India में फॉलो नहीं होता है, ठीक है। ये ब्रिटेन का कल्चर है, ये ब्रिटेन का ट्रेडिशन है कि वहां का जो सीओएम होता है, वहां का जो प्राइम मिनिस्टर है, वहां का जो सीओ, उनका जो पूरा मंत्री दल है, उसमें से हर एक मंत्री किंग के किसी ना किसी एक्शन को रेटिफाई करता है खुद से। रेटिफाई करना मतलब कि उनके यहाँ से एक्शन आया, मैं इसको अप्रूव कर रहा हूं, मैं इसकी जिम्मेदारी ले रहा हूं। अगर कभी इन्होंने, अगर इसकी, इस एक्शन की वजह से कभी इनके ऊपर कोई आंच उठती है, कोई आंच आती है, तो मैं जिम्मेदार हूं, तो मैं, तो मैं जाऊंगा कोर्ट में, इनको नहीं जाने दूंगा। अब ये चीज हमारे यहाँ नहीं है। There is no provision in the constitution for the system of legal responsibility of the minister in the state. ठीक है कि यहां मिनिस्ट्री को रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने की जरूरत नहीं है, यहां पे नहीं, गवर्नर साहब ने अगर कुछ किया है तो उनके ऊपर भी केस चल सकता है। कौन सा वाला, दो महीने की नोटिस देके, कौन सा वाला केस, ठीक है। अब जो गवर्नर का ऑर्डर होगा for a public act, this should be countersigned by a minister, not required, not needed, not requested. नहीं बोला गया, ना लिखा गया, ना मांगा गया है, नहीं चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है। ये वहां पे चलता था, उन्हीं के लोगों में चलता था, ब्रिटेन के लोग, क्योंकि कहते थे साहब हमारा जो, जो, जो राजा होता है ये तो एकदम आसमान से ही उतरा है, और एक ये कभी कुछ गलत थोड़ी कर सकते, राजा है, अरे ये तो एकदम ऊपर से आए हैं इनके, ये तो बोलते हैं तो अमृत टपकता है इनके मुंह से। तो ऐसी ऐसी बात बोली जाती थी कि ठीक है ये नहीं कर सकते। अब ये जो करेंगे उसके लिए उनके हर एक्शन के लिए जिम्मेदार होगा सीओएम, और साथ ही सीओएम के हर एक मेंबर जो मिनिस्टर होगा वो इनके किसी, किसी, किसी ना किसी एक्शन को रेटिफाई कर रहा होगा, हर मेंबर करेगा, उसकी जिम्मेदारी है, ठीक है। Courts are barred from inquiring into the nature of the advice rendered by the minister to the governor. ये हमारा लीगल रिस्पॉन्सिबिलिटी यहां से भी हटा दी हमने कि ना तो किंग के किसी काम की, गवर्नर के किसी काम की कोई लीगल इनके पास औचित्य है, कोई इनके पास दायित्व है सीओएम के पास। दूसरा, जो सीएम जो एडवाइस देते हैं राजा को, गवर्नर को, राष्ट्रपति को, तो ये जो एडवाइस है this can not be inquired into.
कोर्ट ऑफ लॉ, वहां से भी छुट्टी कि किसी कोर्ट में कोई बात नहीं होगी, चर्चा नहीं होगी, हमने ऐसी एडवाइस क्यों दी है, हमने दी है, हमने सोच लिया था, हमें जरूरत थी, बस, तो हमें सब आती है, हमने सब दे दी। ये एडवाइस करके हम इनको, हम बच गए यहाँ से। ये वही कंपोजिशन है, ये वही मिनिस्टर्स हैं कि कौन से कौन से मिनिस्टर हैं सर, कैसी कैबिनेट है आपकी, कैसी क्या काउंसिल मिनिस्टर है, ठीक है। अब हमारे इन इंडियन स्टेट कह लो इसको, ठीक है, ये इंडिया लिखा हुआ है, इन इंडियन स्टेट, ठीक है। तो हर किसी स्टेट में क्या हो रहा है कि एक एक ऐसे Council Of Minister जो हैं, ये जितना मंत्रिमंडल है इसको हमने ऐसे डिवाइड किया है। कैसे कैसे, सबसे बड़े, उनसे छोटे, उनसे छोटे। सबसे बड़े में कौन है, यहां पे आते हैं कैबिनेट मिनिस्टर। अब भले ही हम इसको मिनिस्टर बोलते हैं, ठीक है, कि हाँ साहब ये मंत्री हैं, ये मंत्री हैं, ये मंत्री हैं, ये मंत्री हैं, ठीक है, पर इसका मतलब ये नहीं है कि ये मंत्रालय संभालते हैं। No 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 no, इसका मतलब है स्टेट में हमारे यहां होता है डिपार्टमेंट, स्टेट में मंत्रालय नहीं होते हैं। स्टेट में बोला जाता है डिपार्टमेंट, मंत्रालय पार्लियामेंट, ऊपर यूनियन, सेंट्रल सरकार, ठीक है। हम बोलते हैं जितने ये मिनिस्टर्स हैं, चाहे जैसे अभी इस समय यूपी के जो एजुकेशन के जो रोल देख रहे हैं, एजुकेशन डिपार्टमेंट देख रहे हैं, उनका जो भी नाम हो तो वो एजुकेशन मिनिस्टर नहीं कहलाएंगे, वो कहलाएंगे कि वो हाँ ये डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन संभालते हैं, ये कैबिनेट मिनिस्टर। ठीक बात है। फिर से बात समझाऊं, फिर से बोलूं, यूपी में, स्टेट में, राजस्थान में, बिहार में, कर्नाटक में, पंजाब में, यहां पे जितने कैबिनेट मिनिस्टर होते हैं, इनकी रैंक मिनिस्टर वाली है, ठीक है, मंत्री हैं, वजीर है ये लोग। अब ये सारे के सारे वजीर, इनकी व, इन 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 सारे वजीरातों की हम इनके डिपार्टमेंट बोलते हैं, इनका विभाग है ये, एजुकेशन डिपार्टमेंट, हेल्थ डिपार्टमेंट और कुछ भी, agriculture department, law and order, police, सारा सब कुछ। तो ये डिपार्टमेंट है, ये ये विभाग है। अब इन विभागों के जो हेड होते हैं उनको हम कह रहे हैं ये कैबिनेट मिनिस्टर है, हाँ ठीक है, पर यहाँ कोई मंत्रालय कभी लिखा हुआ नहीं मिलेगा आपको। यूपी का एजुकेशन मिनिस्ट्री नहीं होती है, यूपी का एजुकेशन डिपार्टमेंट होता है, यूपी का पुलिस डिपार्टमेंट होता है, पुलिस मिनिस्ट्री कुछ नहीं होती, ठीक बात है। अब इंपॉर्टेंट डिपार्टमेंट जितने होते हैं, जैसे होम हुआ, डिफेंस हुआ, फाइनेंस, एक्सटर्नल अफेयर्स, ये सारे के सारे हमने अपने पार्लियामेंट के फॉर्म में देखे हैं कि हाँ साहब पार्लियामेंट में एक्सटर्नल अफेयर्स भी होता है, वो उन्हें डील करना पड़ता है। तो ये सारे के सारे वो मंत्रालय हैं, बड़े बड़े मंत्रालय हैं जिनको संभालना पड़ता है <clears throat> देश के सारे काम। स्टेट में अब ये तो काम आ नहीं सकता एक्सटर्नल अफेयर्स, इसकी, इसकी जरूरत ही नहीं है हमारे पास, क्योंकि है ही नहीं हमारे पास एक्सटर्नल, एक्सटर्नल अफेयर्स किसी स्टेट के पास कोई ऐसा है ही नहीं रोल। अब they are members of the cabinet and they attend its meeting and play a very important role in deciding the policies. इनकी जिम्मेदारी है साहब, क्या करें, इनको बहुत, इनको इनके ऊपर बड़े बड़े मेजर मेजर डिपार्टमेंट इनको दिए जाते हैं। इनसे छोटे रैंक के कुछ मिनिस्टर, अब ये रैंक जो डिसाइड हो रही है ना, ये डिसाइड होती है ऑन द बेसिस ऑफ, पहली बात तो रैंक खुद ही, रैंक से ही, दूसरा एमोल्यूमेंट्स।
जैसे इनको जो पैसे मिल रहे हैं या जो इनको जो गुजारे भत्ते, जो इनको जितने भी सेवाएं मिल रही हैं, इनको अलाउंस मिल रहे हैं, उससे डिसाइड होता है कि एक मिनिस्टर की रैंक कितनी ऊंची है, तो या ये कितने ओहदे में कितने बड़े हैं। अब कैबिनेट के बाद आते हैं ministers of state. Minister of state या तो इंडिपेंडेंट चार्ज हो सकते हैं या वो अटैच हो सकते हैं किसी न किसी मिनिस्टर के साथ, दूसरी किसी, दूसरे किसी मिनिस्टर के साथ कैबिनेट में ही। अब they are attach to the cabinet ministers and assist them in their administrative, political and parliamentary duties. जो जो उनकी ड्यूटी होती है अपनी, चाहे वो प्रशासनिक हो, चाहे राजनीतिक हो, चाहे वो ऐसी संसदीय ड्यूटीज हो या ऐसी अपनी, अ, सदन की ड्यूटीज हो उनके प्रति। अब यहां पे ये चाहे ये हो चाहे ये हो, they are not members of cabinet and they do not attend cabinet meetings until and unless invited. अगर इनवाइट कर दें, कैबिनेट कह दे कि साहब हम आपके डिपार्टमेंट के बारे में बात करने वाले हैं, परसों सुबह मीटिंग में आ जाना, तब तो इन्हें जाना पड़ेगा। Otherwise they are not required to attend the cabinet meetings and they are not invited also. आप पार्ट भी नहीं हो कैबिनेट के, कैबिनेट के पार्ट यही लोग हैं सारे के सारे। ठीक बात है। नाउ डेप्यूटी मिनिस्टर्स, डेप्यूटी होते हैं छोटे, बस डेप्यूटी नाम से समझ में आ गया, उप, दूसरे, छोटे, सेकंड, यहां से। They are not given independent charge of departments, इनको नहीं दिए जाते हैं, and they assist the cabinet ministers, बस they are attached to the cabinet ministers और ministers of state and assist them in their administrative, political and parliamentary duties. ये इनकी हेल्प कराते हैं, बस बना दिए गए। डेप्यूटी सीएम, डेप्यूटी पीएम जैसा कोई रोल नहीं होता है। डेप्यूटी सीएम क्यों होता है? तो डेप्यूटी सीएम जो रोल होता है ये बेसिकली हम इसको बोलते हैं, अ, डिप्टी सीएम। तो ये जो रोल होता है ये बेसिकली पॉलिटिकल या लोकल लेवल की पॉलिटिक्स को सुलझाने के लिए होता है। ठीक है कि कोई पार्टी बुरा ना मान जाए, कोई पार्टी गठबंधन में है तो साथ में रहे, हाथ मिला के रहे, सीएम हमारा, डेप्यूटी सीएम आपका, ढाई ढाई साल के लिए दोनों के दोनों बन जाएंगे। ढाई ढाई साल में पहले मैं बनूंगा सीएम, फिर मैं डेप्यूटी सीएम बन जाऊंगा, आप बन जाना सीएम। तो ऐसे करके पार्टियां खुश रहती हैं। ये सब हुआ है। अब हमें समझ में आ गया कि हाँ सर ये तो इनकी कैबिनेट थी, सबसे बड़े वाले मंत्री जो उतने होते हैं। ठीक बात है। तो कैबिनेट क्या है? कैबिनेट है एक छोटी बॉडी जो बिल्कुल न्यूक्लियस होती है Council Of Ministers का, बिल्कुल अंदर का कोर का हिस्सा। जैसे एक जो आपने अणु, एटम, परमाणु जो सुना होगा, क्या होता है ये सर? तो इसमें जैसे एक एटम होता है, एटम मान लेते हैं आ, कार्बन, ठीक है, तो कार्बन का एक एटम है, इसमें प्रोटॉन है, इसमें न्यूट्रॉन है, और यहां यहां पे इसमें होंगे बाहर बाहर इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। तो यहां से ये वर्ड आया है। अब इस वर्ड ने क्या बोला है? हमने कहा कि ये जो अंदर का जो हिस्सा है, इस अंदर के हिस्से को हम कहते हैं न्यूक्लियस, जिसमें प्रोटॉन भी है, न्यूट्रॉन भी है। अब यहां पे ऐसे जो अंदर के जो एलिमेंट्स हैं ये साथ हैं, ची-, चिपके हुए हैं। अब यही वो बॉडी है, दिस स्मॉलर बॉडी जो है, it is called the nucleus of the council of ministers, जिसको हम कैबिनेट कहते हैं। एंड इसमें सारे कैबिनेट मंत्री ही होते हैं, and it is the real centre of authority, जहां से सारे डिसीजन बाहर निकल जाते हैं।
यहाँ से डिसीजन सारे माने जाएंगे। अगर यहाँ से कोई एक न्यूट्रॉन या कोई एक प्रोटॉन हिल गया, हट गया, तो वो ये एटम कार्बन नहीं रहेगा, फिर कुछ और हो जाएगा, कार्बन का कोई और आइसोटोप बन जाएगा, ठीक है, बन जाए, ठीक। अब इलेक्ट्रॉन आए जाएं, फर्क बनाएं, बॉन्डिंग करें, जो करना कर लें, पर अगर ये हिल गया तो वो कार्बन ही नहीं रहा, फिर वो कुछ और हो गया। तो कैबिनेट एक स्ट्रांग बॉडी होती है, कैबिनेट के पास काफी सारी इंपॉर्टेंट ड्यूटियां भी होती हैं, हाईएस्ट डिसीजन मेकिंग बॉडी होती है। ये जैसे रोल लिखे हुए हैं ना, कभी अगर स्टेट पे क्वेश्चन आया, खटाखट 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 इसी ऑर्डर में लिख देना सारे के सारे। अब हाईएस्ट डिसीजन मेकिंग अथॉरिटी है ये स्टेट में, और इसके अलावा chief chief policy formulating body भी है, काफी कुछ सिमिलर है जैसे हमने council Of Ministers पढ़ा था यूनियन के लिए, सेम टू सेम। उसके बाद सुप्रीम एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी इंजॉय करती है ये स्टेट सरकार की, सुप्रीम हाईएस्ट एग्जीक्यूटिव, हाईएस्ट कार्यपालिका है ये, ये यहीं से कैबिनेट से जो फैसला आया वो चाहे सीओएम हो, चाहे सेक्रेटरीज हो, चाहे डिस्ट्रिक्ट लेवल पे कोई और हो, सारे ऑफिसरों को मानना पड़ेगा आपकी जैसी फ्यूचर सर्विस में, ठीक है। अब chief coordinator of state administration, ये यहीं से कोऑर्डिनेट भी होंगी, चाहे एजुकेशन पॉलिसी हो, चाहे हेल्थ पॉलिसी हो, चाहे एग्रीकल्चर की पॉलिसी हो, चाहे कोई इन्वेस्टमेंट की पॉलिसी हो, लैंड की पॉलिसी हो, कुछ भी हो, डिपार्टमेंट सारे सारी पॉलिसियां यहाँ से निर्धारित होती हैं, यहीं से कोऑर्डिनेट भी होती हैं, ठीक है। एडवाइजरी बॉडी होती है टू द गवर्नर, इसने जो एडवाइस दे दी, हाँ वो सीओएम की एडवाइस है, बस सही है, ठीक है। फिर chief crisis manager, crisis manager in chief कोई और होता है, कौन होता है वो? ये हम बोल रहे हैं चीफ क्राइसिस मैनेजर। अगर मैं यहां लिखता क्राइसिस मैनेजर है, अब इसको मैंने लिख दिया है मैनेजर इन चीफ, तब ये कौन हुए ये मुझे बताना, ठीक है। मैनेजर इन चीफ ये कोई और है, दोनों वर्ड लिखना अलग अलग है, ठीक है। मैंने लिखा है यहाँ पे चीफ क्राइसिस मैनेजर, यानी कि टोटल एक संस्था, एक ऐसी इंस्टीट्यूशन जो संभालती है कभी भी कोई इमरजेंसी सिचुएशन आ जाए, कुछ भी ऐसे कोई प्रॉब्लम आ जाए, ठीक है। Deals with all major legislative and financial matters of the state, इनको डील करने पड़ते हैं, इन्हीं की सारी जिम्मेदारी है। सारे हायर अपॉइंटमेंट जितने होते हैं स्टेट में, चाहे संवैधानिक हो या सीनियर सेक्रेटेरिएट एडमिनिस्ट्रेटर्स के हों, तब इन्हीं को जाके संभालने पड़ेंगे। ये जाके क्या करते हैं, एडवाइस देते हैं अपने सीएम को कि सर कैबिनेट ने फैसला ले लिया है कि जो फलाने व्यक्ति हैं, चाहे राजन गुप्ता हो, चाहे हमारे डोमिनिक भाई हों जो आंसर देते हैं कमेंट में बड़े अच्छे अच्छे, और या एमटी स्टाइल हो, तो इनको बना दो अपना लॉ सेक्रेटरी, या इनको बना दो अपना फाइनेंस सेक्रेटरी, या इनको बना दो अपना प्रिंसिपल सेक्रेटरी, या कोई हमारा ये डीजीपी है, कोई हमारा एडीजीपी है, या हमारे <clears throat> आईजी जोन इस आगरा जोन के, आईजी हमारे बरेली जोन के, कोई और हो, तो इनको सबको जो जितनी इनकी पोस्टिंग होंगी, बड़ी बड़ी पोस्टिंग होंगी, चाहे सेक्रेटेरिएट की पोस्टिंग हो, चाहे संवैधानिक अथॉरिटीज की पोस्टिंग हो। एडवोकेट जनरल मुझसे कह दिया कि सर आप एक काम करो, आप बन जाओ हमारे एडवोकेट जनरल स्टेट के, यूपी के, आप संभाल लोगे। मैंने कहा ठीक है बन जाएंगे, क्या दिक्कत है, ठीक है। नाउ यहाँ पे एक लास्ट ही समझ लो, जो ये कैबिनेट है, ये कैबिनेट फंक्शन करती है थ्रू वेरियस कमिटीज एंड, uh, ये, ये जिनको हम बोलते हैं, uh, कैबिनेट कमिटीज। अब कैबिनेट कमेटी दोनों तरीके की है, स्टैंडिंग और एडहॉक। स्टैंडिंग का हमें पता है, स्टैंडिंग माने खड़ी हुई है, हमेशा है ही है, तो मतलब वो परमानेंट नेचर की है। एडहॉक, एडहॉक नाम समझ में आ रहा है कि टेम्पररी नेचर की है। अगर ऐसी समय की मांग है, दरख्वास्त है, वक्त और समय, वक्त और हालात के तहत ये डिसीजन लिया गया था, तब उसको हम बोलते हैं कि जो एडहॉक कमेटी या जितनी कैबिनेट कमेटी हैं, they are set up by the CM according to the exigencies. Exigency माने होता है इमरजेंसी, मान लो इसको, ऐसा समय, सिचुएशन, जितनी भी हमारी उस समय की जरूरत थी, emergency of the time and requirements of the situation, कैसी कैसी समय की वक्त और हालात के तहत फैसले लिए गए हैं, ठीक है, तब कमेटी बना दी गई। कुछ कमेटियां एडहॉक होती है जो एक स्पेसिफिक पर्पस के लिए बनाई जा रही है, कुछ कमेटी होती हैं जो बनी है तो बनी है, अब सरकार जब तक रहेगी तब तक ये कमेटियां रहेंगी, तब तक काम चलता रहेगा। तो ये कमेटियां क्या करती हैं, ऐसे कई सारे फैसले, कई सारे डिसीजंस, कई सारे पॉलिसीज, ये उनको सॉर्ट आउट करती है सारे इश्यूज को, कई प्रपोजल को फॉर्मुलेट करती है for the consideration of the cabinet, but also takes decision also. क्या हुआ कि कैबिनेट कमिटीज ने कई सारे तो इश्यूज को सॉल्व कर दिया कि जितने यूपी में जितने कैबिनेट हैं, मान लो कैबिनेट में मेंबर्स हैं, मान के चल रहे हैं पच्चीस, पच्चीस मंत्री हैं। अब पच्चीस में से हमने चार को छांट लिया है जो बने हैं, एक कैबिनेट कमेटी बना रहे हैं, और इस कैबिनेट कमेटी के पास जिम्मेदारी है स्टेट में सारे अपॉइंटमेंट्स की, सारे के सारे जितने अपॉइंटमेंट होते हैं, जितने के सारे नए नए ऑफिसर्स का जहाँ भर्ती होनी है, प्लेसमेंट होना है, सब सारे ऑफिसर्स को यहाँ सारे ट्रांसफर होने, सब कुछ होने हैं। अब इस अब, अब इस कमेटी ने, तीन चार मंत्रियों की कमेटी ने अपने अपने सेक्रेटरीज के साथ मिलके बैठ के विचार कर लिया कि साहब एक काम करते हैं, कानपुर से आईजी को हटाते हैं और इनको भेजते हैं मेरठ में, और जो गोरखपुर में जो आईआरएस हैं, जो कमिश्नर हैं, उनको ट्रांसफ़र करते हैं, उनको भेजते हैं बरेली। तो ये सारे जो फैसले हुए, अपॉइंटमेंट के फैसले हो गए, ठीक है, तो उनके सारे इशू सॉर्ट कर लिया और कैबिनेट के बिहाफ पे फैसले भी ले लिए, इन्होंने ले भी लिए फैसले। कैबिनेट चाहे तो इस फैसले को रिव्यू करे, इस फैसले को रिव्यू कर ले और इस फैसले को बोल दे कि नहीं इसमें गलती है, इसमें इसको चेंज करो। कैबिनेट माने फिर बाकी सारे पच्चीसों मंत्री बैठ के फिर चर्चा करेंगे उस पर कि क्या ये कहाँ तक सही था, भाई इन्होंने फैसला ले तो लिया कमेटी ने, देख तो लो क्यों लिया इन्होंने फैसला, क्या सोच के लिया था। तो ऐसे कैबिनेट के फंक्शनिंग होती है थ्रू इट्स कमिटीज। हमारा चैप्टर छुटकू सा चैप्टर था, ये यहां पे खत्म हो गया। इसके बाद हम पढ़ेंगे स्टेट का क्या, स्टेट का लेजिस्लेचर, ठीक है, नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। तब तक के लिए you stay safe, stay healthy, good luck.